Hello everyone, welcome to this channel. तो आज मैं आपके सामने आज डिस्कस करने वाला हूँ Electrostatic Potential and Capacitance के कुछ क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव टाइप के, जो Term1 के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सवाल से कि electric potential between two parallel plates is 2000 volt. तो टू पैरेलल प्लेट्स हैं और जिनके बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 2000 वोल्ट के बराबर है। 2000 वोल्ट है इन प्लेट्स के बीच का potential. If the plates are separated by 2 millimetre, 2 millimetre इनके बीच का सेपरेशन है, तो बताइए क्या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा होगा एक 4 माइक्रोकूलम चार्ज के ऊपर जो बीच में इनके रखा होगा, बिल्कुल बीच में रखा है कोई चार्ज, तो उसके ऊपर बताना है कितना फोर्स लग रहा होगा। तो पैरेलल प्लेट्स के लिए मैं कह सकता हूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे यूनिफॉर्म रहा होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे यूनिफॉर्म है, इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू को लिखा जा सकता है E is equal to delta V divided by D. So potential difference is 2000 divided by D is 2 millimeter, 2 into 10 to the power 3 आप इसे लिख देंगे। So 10 to the power 6 newton per coulomb आपको मिल रहा था यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड। चार्ज मुझे पता है जो बीच में रखा हुआ है Q, तो उसके ऊपर लगने वाला जो फोर्स है that will be Q into E होगा। तो चार्ज है हमारे पास, अ, 4 into 10 to the power minus 6 into electric field is 10 to the power 6, तो आपको आंसर मिल जाता है 4 न्यूटन के बराबर। So 4 newton will be the force acting on that charge particle. Question number next है हमारे पास, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, सर्कुलर प्लेट्स हैं उसकी, सर्कुलर प्लेट्स हैं उसकी, और जिनका रेडियस 8 सेंटीमीटर के बराबर है, यानी कि जो एरिया हमें लिखना होगा that will be pi into 8 square by 100 square. Charge separation जो है प्लेट्स के बीच में वो 1 मिलीमीटर के बराबर है, और चार्ज ऑन द प्लेट्स बताना है यदि पोटेंशियल डिफरेंस 100 वोल्ट के बराबर अप्लाई किया जाता है। So 100 volt potential difference apply करने पर चार्ज बताना है कितना जाएगा। तो हम जानते हैं कि चार्ज का फॉर्मूला सीवी के बराबर होता है। C इस कैपेसिटर के लिए लिखा जा सकता है A epsilon naught divided by D into V। तो ये Q की वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे एरिया लिखेंगे, आपको मिलेगा 3.14 into 64 divided by 10 raised to the power 4. Epsilon naught is 8.8 into 10 to the power minus 12. Epsilon naught divided by D. D is the separation which is 1 millimeter, 10 to the power minus 3 into potential difference which is 100. अब कैलकुलेशन करने का तरीका मैं आपको बता देता हूं। क्या एक शॉर्टकट है, एक ट्रिक है। यदि आपके पास ऑप्शंस ऐसे हैं जिनमें काफी ज्यादा अंतर है, काफी ज्यादा अंतर है, ठीक है, काफी दूर दूर है, टेन टू माइनस नाइन है, 4 है, माइनस फाइव, एट है, तो जब ऐसे हमारे पास ऑप्शंस दिए हों तो कैसे क्विकली हम आंसर को पता लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे 3.14 है, यहाँ पे 8.8 है। यदि मैं इसको डिक्रीज कर देता हूं, इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूं, तो आंसर पे उतना ज्यादा फर्क नहीं आएगा, थोड़ा बहुत फर्क आएगा लेकिन उतना ज्यादा नहीं आएगा। So I would assume this as a 3 और ये 8.8 को मैं मान लेता हूं 9 और ये हमारे पास है 64 और नीचे 10 टू द पावर 1 बचा है, ये ये गया और 10 टू द पावर माइनस 11 यहाँ पे आ जाएगा। इसको मल्टीप्लाई करेंगे 64 को 9 के साथ, 36 6 3 54 57 76 इंटू 3 3 18 8 1 7 21 22 2 5 15 17 17 28 into 10 to the power minus 11, 3 लगा दीजिए यहाँ पे, तो ये प्लस 3 आ जाएगा। सो 1.73 into 10 to the power minus 8 आपके पास आंसर आना चाहिए, इसके आसपास आना चाहिए। सो 1.73 into 10 to the power minus 8 जो है ए ऑप्शन आपको आंसर मिल जाता है। ठीक, तो बताइए कैसी लगी ये तरीका, कैसे लगा आपको? ठीक है, क्या आप भी ऐसा ही करते हैं? आपके पास और भी कोई अच्छा तरीका है तो जरूर कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। अगला सवाल है कि एयर कैपेसिटर है, चार्ज किया जाता है किसी चार्ज क्यू से, ऑयल भर दिया जाता है प्लेट्स के बीच में। प्लेट्स के बीच में ऑयल भरने का मतलब हमने यहाँ पे डाइलेक्ट्रिक भर दिया है, डाइलेक्ट्रिक हमने भर दिया, पहले इसको चार्ज किया था, अब डाइलेक्ट्रिक भर दिया। तो इलेक्ट्रिक फील्ड बताइए कितना होगा। मैं फॉर्मूला जानता हूं कि Q is equal to होता है CV के बराबर, तो V को लिखा जा सकता है Q by C। चार्ज देखिए, हमने एक बार इसको चार्ज कर दिया, चार्ज फिर चेंज नहीं होगा, लेकिन हमने प्लेट्स के बीच में ऑयल भर दिया है, यानी कि Capacitance को इंक्रीज कर दिया है। हम जानते हैं कि जब डाइलेक्ट्रिक भर देते हैं कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में तो Capacitance इंक्रीज हो जाता है। So we are increasing the capacitance by keeping the charge constant, so it will directly affect the voltage, so voltage will decrease, potential difference across these, these plates will decrease. और हम जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड इनके बीच में यूनिफॉर्म होता है, तो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा हमारे पास V by D। तो यदि पोटेंशियल डिफरेंस डिक्रीज होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जाहिर सी बात है डिक्रीज होने वाला है। तो ऑप्शन बी जो है उसे आप टिक कर सकते हैं। ओके, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 24, पैरेलल प्लेट एयर कैपेसिटर, अंदर है एयर, Capacitance 18 माइक्रोफैराड, तो यहाँ पे C is equal to A epsilon naught divided by D लिखा जा सकता है। अब हम क्या करते हैं, if the distance between the plates is tripled and dielectric medium is introduced, तो dielectric medium भर दिया और हमने इस सेपरेशन को ट्रिपल कर दिया है और एरिया को छेड़ा नहीं है, तो ये हमारे पास नया Capacitance बन जाता है। तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बताइए कितना होगा। तो भाई A epsilon naught by D 18 microfarad के बराबर है and this is equals to 72 microfarad. तो यहाँ पे मैं A epsilon naught by D, A epsilon naught by D की जो वैल्यू है उसे 18 में लिख सकता हूँ। सो के अपॉन 3 और यहाँ पे आ जाएगा आपके पास 18 microfarad is equals to 72 microfarad. So microfarad से माइक्रोफैराड गया, 18 से गया 4 बार, के की वैल्यू मिल जाती है आपको 12 के बराबर। सो 12 हमारा आंसर यहाँ पे हमको मिल जाता है।
अगले सवाल की तरफ चलें, क्वेश्चन नंबर 25। एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जो बना है दो डायइलेक्ट्रिक ब्लॉक से जो सीरीज में लगे हुए हैं। तो इफेक्टिव पूछा है डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना होगा। आपसे इफेक्टिव Capacitance नहीं, इफेक्टिव डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट पूछ लिया है। मतलब क्या हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ यदि मैं इस, इस सेम फिजिकल डायमेंशन का एक, एक कैपेसिटर प्लेट लेता हूं तो उसके अंदर मुझे एक सिंगल स्लैब लगानी है D1 plus D2 width की, तो उसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना होना चाहिए, ये के इक्विवेलेंट का मतलब है। तो भैया पहले यहाँ पे आप देखिए, मैं कह सकता हूं कि ये दोनों सीरीज में लगे हुए हैं, सीरीज में लगे हुए हैं लाइक दिस, और सीरीज में क्या होता है, सी इक्विवेलेंट होता है C1 C2 divided by C1 plus C2। तो यहाँ C1 की वैल्यू लिखूंगा मैं A epsilon naught, K1 A epsilon naught by D1 और K2 A epsilon naught divided by D2, और नीचे आ जाएगा आपके पास K1 A epsilon naught by D1 plus K2 A epsilon naught by D2। ये हमारे पास C इक्विवेलेंट है और C इक्विवेलेंट को लिखा जा सकता है, इसका Capacitance कितना आ जाएगा A epsilon naught K A epsilon naught by D1 plus D2। ठीक, तो यहाँ से K इक्विवेलेंट की वैल्यू का आप निकाल सकते हैं। सॉल्व करिए इसे बेटा, ऊपर A एप्सिलॉन नॉट से नीचे का A एप्सिलॉन नॉट जो है कैंसिल आउट हो जाएगा, आपको मिलेगा K1 K2 A epsilon naught divided by D1 D2, और यहाँ आपको मिलेगा K1 D1 K1 D2 plus K2 D1 divided by D1 D2। D1 D2 से D1 D2 cancel out हो जाता है और A एप्सिलॉन नॉट से A epsilon naught cancel out हो जाता है, तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा K equivalent is equals to D1 plus D2 और यहाँ पे आएगा K1 K2 divided by नीचे आएगा K1 D2 plus K2 D1। तो K1 D2 D2 K1 ये नीचे आना चाहिए, तो ये एक ही ऑप्शन में आ रहा है नीचे, यही हमारा आंसर है। न्यूमरेटर भी मिला सकते हैं K1 K2 D1 plus D2, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा सी ऑप्शन। के बाद अगले सवाल की तरफ चलें। तीन कैपेसिटर हैं जिसका Capacitance C है हर एक का, ब्रेकडाउन वोल्टेज है V के बराबर, ज्वाइन कर दिया जाता है सीरीज में, Capacitance बताना है कॉम्बिनेशन का कितना होगा। तो पूरे सिस्टम का कॉम्बिनेशन यदि आपको देखना है सीरीज में तो हम जानते हैं one upon C plus one upon C plus one upon C is equal to three upon C. तो सी इक्विवेलेंट आ जाएगा आपके पास सी बाई थ्री के बराबर। तो ए ऑप्शन आप टिक कर सकते हैं। okay? अगला सवाल है, तीन कैपेसिटर तीन छह छह सीरीज में लगाए जाते हैं, तो यहाँ पे थ्री माइक्रोफेरेड, सिक्स माइक्रोफेरेड और ये सिक्स माइक्रोफेरेड यहाँ पे लगाए हुए हैं और बैटरी है 120 वोल्ट की। तो पहले आप इनका इक्विवेलेंट निकालिए कितना है। इनका इक्विवेलेंट निकालने के लिए क्या करें, ये और दोनों सीरीज में जुड़े हैं, छह और छह का इक्विवेलेंट होगा तीन और तीन और तीन का सीरीज इक्विवेलेंट होगा 1.5। तो ये इफेक्टिवली बेस इफेक्टिवली क्या है, ये 1.5 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर सिंगल और यहाँ पे बैटरी लगाई हुई है 120 वोल्ट की।
कहते क्या है ये, the potential difference across the 3 microfarad capacitor, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है कितना होगा। तो पहले आप क्या कीजिए, चार्ज निकालिए कितना फ्लो होगा बैटरी से। बैटरी से चार्ज निकालना है तो सीवी आप कर सकते हैं, 1.5 को 3/2 लिख सकता हूं, 10 to the power minus six coulomb में हमें मिलेगा आंसर। दो से चला गया 60, 180 माइक्रोकूलम चार्ज जो है वो फ्लो होगा बैटरी से। हम जानते हैं बैटरी से इतना चार्ज आएगा तो इस पूरे सिस्टम पर इतना चार्ज आएगा। ये सिस्टम का मतलब है तीन कैपेसिटर हैं सीरीज में, सीरीज में चार्ज फ्लो होता है सेम, तो यदि यहां से चार्ज निकला है 180 तो इस पर भी 180 माइक्रोकूलम चार्ज आएगा, इस पे भी 180 माइक्रोकूलम चार्ज आएगा, इस पे भी 180 माइक्रोकूलम चार्ज यहाँ पे आने वाला है, plus minus plus minus plus minus. तो पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है इसके अक्रॉस, तो मैं कह सकता हूं इसके across potential difference V1 is equal to Q1 by C1, Q by C1 कह सकते हैं, Q by C1। तो पोटेंशियल डिफरेंस मिल जाएगा आपको Q which is 180 microcoulomb divided by C which is 3 microfarad. तो माइक्रो से माइक्रो गया, C by F जो है वोल्ट के बराबर होता है गया 60, तो 60 वोल्ट के बराबर आपको पोटेंशियल डिफरेंस मिल जाता है, which is option number D. ठीक, अगले सवाल की तरफ चलें, question number 28, capacitance between A and B. A और बी के बीच में Capacitance बताना है। दो और दो का सीरीज कॉम्बिनेशन होता है 1 माइक्रोफैरेड, और 1 माइक्रोफैरेड और 3 माइक्रोफैरेड का इक्विवेलेंट होता है 3 और प्लस 1 4 माइक्रोफैरेड। ए ऑप्शन आप टिक कर देंगे। अगले सवाल की तरफ चलें। In the figure shown, the effective capacitance between the point A and B if each of the capacitor is uh, have capacitance C. A और B के बीच में इक्विवेलेंट निकालना है भैया। ये दोनों सीरीज में है, C और C, C by two हो जाएगा, C by two. ये और ये आपस में सीरीज है तो ये हो जाएगा C by two, C by two, C by two और C आपस में पैरेलल में है तो C by two plus C plus C by two, C by two, C by two, C, C और C टू C, तो टू सी के बराबर हमें इक्विवेलेंट फील्ड मिल, इक्विवेलेंट Capacitance मिलने वाला है, which is option number A. तो क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरीके से है कि parallel plate capacitor is made by stacking n equally spaced plates connected alternately. If the capacitance between any two plates is C, then the resultant capacitance is equal to. तो हमारे पास n parallel plates हैं, n parallel plates हैं। तो यहाँ पे plate number 1, plate number 2, plate number 3, plate number 4 and so on, plate n minus one और प्लेट हमारे पास है n। तो ये हमारे पास n number of plates हैं, हर एक के बीच का सेपरेशन बिल्कुल बराबर है और इनको कनेक्ट किया जाता है अल्टरनेटली। अल्टरनेटली का मतलब ये first, third, fifth, seventh and so on plates आपस में कनेक्टेड हैं। तो पहली, तीसरी, पांचवी, सातवीं आपस में कनेक्टेड हैं और 2, 4, 6, 8, 10 ऐसी प्लेट आपस में कनेक्टेड हैं। तो यदि मैं कहूं कि ये प्लेट आपस में यदि कनेक्टेड हैं तो इनके पोटेंशियल बराबर हो गए। तो यहाँ पे मैं रीअरेंज इस सर्किट को कर रहा हूं। यहाँ पे plate number 1, plate number 3, 5, 7, 9 and so on, और यहाँ पे हमारे पास प्लेट हैं जिनका पोटेंशियल बराबर है 2, 4, 6, 8, 10 एंड सो ऑन।
तो भाई एक और दो के बीच में एक Capacitance बन रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे ये एक Capacitance हो गया। उसके बाद यहाँ पे देखिए दो और तीन के बीच में Capacitance बन रहा है, दो और तीन, अच्छा दो और तीन का पोटेंशियल तो सेम है। अब बन रहा है यहाँ पे तीन और चार के बीच में, तीन और चार के बीच में एक Capacitance बन रहा है, तीन और चार के बीच में, ये एक और दो के बीच में हो गया। ऐसे ही चार एक दो हो गया, तीन चार हो गया, पांच और छह के बीच में एक Capacitance बन रहा है। तो आप यहां देखिए ध्यान से कि कितने Capacitance बन रहे हैं। अच्छा दो और तीन के बीच में नहीं बन रहे क्या? दो और तीन के बीच में भी तो बन रहा है, दो और तीन के बीच में क्यों नहीं लिया? दो और तीन के बीच में भी लेना चाहिए, एक और दो, दो और तीन, तो यहाँ वैसे ही देख लो यार, एक और दो, दो और तीन, तीन और चार, चार पांच, पांच और छह, छह और सात, सात और आठ। तो n नंबर ऑफ प्लेट्स हैं, तो n माइनस वन जो है हमारे पास Capacitance बन रहे हैं और सब के सब पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगे हैं, वन और टू और टू और थ्री आपस में पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगे हुए हैं। तो n माइनस वन इंटू सी के बराबर टोटल Capacitance आपको मिलेगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, ठीक है।